दिग्रस शहर में मंगलवार को यवतमाल से आरटीपीसीआर के तहत 23 और दिग्रस कोविड केयर से रैपिड एंटीजन टेस्ट में दो पॉजिटिव रिपोर्ट्स प्राप्त हुई है, जिसके बाद तहसील के कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या सत्तासी हो चुकी है। सूत्रों की माने तो आज शहर में दो लोगों की मौत की खबर सामने आई, जिसमें एक शख्स यवतमाल कोविड में हाल ही में उपचार के लिए भर्ती हुआ था। वहीं एक अन्य महिला को एम्बुलेंस से उपचार के लिए दिग्रस से यवतमाल ले जाया गया। मालूम हो कि मौत की पुष्टि के बाद खबर लिखने तक दोनों मृत व्यक्तियों की रिपोर्ट अप्राप्त होने से मौत का कारण फिलहाल स्पष्ट नहीं है। सूत्रों के मुताबिक शाम तक रिपोर्ट आने की संभावना है। बहरहाल मंगलवार की दोपहर कोविड केयर के सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार 23 पॉजिटिव मामलों के साथ ही उनपचास निगेटिव रिपोर्ट्स भी प्राप्त हुई। बहरहाल 23 पॉजिटिव रिपोर्ट्स में कोष्टीपुरा से 6, गांधीनगर से 4, हिंदनगर से 4, निम्बा से 1, हरसूल से 1, लाखरायजी से 1, श्रीराम विहार से 1 और अंबेडकर नगर से 1, तो शास्त्री नगर से 1, बापू नगर से 3 आदि सहित कोविड केयर में आज रैपिड एंटीजन टेस्ट में दो नतीजे पॉजिटिव आए हैं, जिसमें विश्व शांति नगर से एक और पंचायत समिति के एक शख्स का समावेश है। ऐसे कुल 25 मामले पॉजिटिव आने से सोमवार की रात तक बासठ और आज दोपहर तक 25 पॉजिटिव मामलों के साथ कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या सत्तासी हो चुकी है। गौरतलब है कि हाल ही में बढ़ते corona संक्रमण के चलते नागरिकों तथा व्यापारियों द्वारा शहर बंद की मांग उठने लगी थी, जो अब लगभग डब्बा बंद हो चुकी है। ऐसे में corona संक्रमण के बढ़ते फैलाव को रोकने के मद्देनजर खुद की सुरक्षा का जिम्मा अब खुद के हाथ में है। इसलिए INBCN अपने दर्शकों से निवेदन करता है कि WHO की गाइडलाइंस और सरकारी नियमों का पालन करना बतौर नागरिक हम सब का फर्ज है। इसलिए ज़्यादातर घर पे रहे, भीड़ भाड़ वाली जगह पर दूरी बनाए रखे, मास्क सैनिटाइजर का उपयोग करें और अपना और अपनों का ख्याल रखें। INBCN news के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।